एक भाई ने पूछा है कि गुरु ने जो आदेश दिया उसको करने से उनकी दिया मिलती छोड़ दिजिए उसको हम लोग बाप भी हैं कुछ माँ भी हैं यहां कुछ बच्चे भी हैं आप अपने बेटा को कहते हैं कि जा वह और आम कि इसके तो दोड़ के पेड़े से लाओ आज एक ये आम का पेड़ उसके हाथ में हैं तूट जाएगा हाथे से और नहीं जाता है पांच दिन इसको कहे गाहने जो नहाँ रहे हैं चटनी खाला हाई आम आज तूड के लाना अब नहीं जा रहे हैं दूसरे एको बेटा हो कहते हैं कि जाने यारे वाम तुल के लाओने चटनी खानी उतुल के बेचरा ला देता है तो किसको ज्यादा मनिएगा जो चटनी आम तुल के ले आता है उसको कि जो आम तुल के नहीं लाता है उसको बेटा दोनों है कोई काम पड़ेगा तो उसी को नहीं कहिएगा तो गुरु का जो आदेश करेगा गुरु की दिया उसी पर नहोगी गुरु कह रहा है कि तांग उपर मुड़ी नीचे आप कह रहे हैं कि नहीं तांग नीचे मुड़ी उपर यह किसे चलेगा गुरु कह रहे हैं कि दूसरों को समझाओ, दीन भर गप मारिएगा, हम मसान में रहते थे, मसान के लोग कम बोलती हैं, वहां किससे बात करिएगा, अब मेरी शादी होई 1972 में, जिस दिन शादी होई उस दिर रात भर महरादू के साथ गुटरुगूई, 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 गुटरुगूई की हैं, दीन भर रात भर बकर बकर करती हैं, और कहा गया कि जरा महादेव के बारे में गप करिये, तो हो ये नह बदमसीन है चलेगा मैं किसे चलेगा गुरु आदेशित कर्म किसी के भी आदेश पर काम करिएगा एक सुन लीजे एक किरानी को हम बदल दिया पटना से सहरसा एक किरानी का तबादला कर दिया पटना से सहरसा आया आते आते गोड़ धर लिया मेरा ओफिस में कि सर मेरा परिवार पटना में रहता है उसको हमको सर छोड़ दिजे सर हम पटना में रहना चाहते हैं हम दो थो रुपया पकट से निकाला आ उसको दिया कि जाओ सामने पान की दुकान है सच्छी वाले के बाहर पान लिया वेगो अब उ कहे कि जिना जब तक मेरी बदली रोक किया का नहीं हम कुछ छोडबे नहीं करेंगे आपका गोल हम करें रहे इद्धु गुरुपया ले पान लिया नहीं लाया हूँ मेरा गोल नहीं छोड़ा अच्छो साल तक उसको साहर से मेरा ना पड़ा पट्ना वापस नहीं हुआ साल मेरा अदेश अपान लाने के लिए तो साल मेरा गोड़ धर हुए हत्रीक है तो गुरु का अदेश नहीं मानिया कहिए नहीं महाद्यों को एक अदमी हमको बोला कि ना आप आर्थी करते हैं ना कुछ करते हैं हम कहें बाबु सुनो बाप जब घर में आता है तो बिटवा आर्थी करता है कि बाबु जी जय जगदी सरे ओम जय दी दी सरे ने नबाबु जी को करता है माय को करता है नहा करता है अगर भक्ति देखाता है ओम्पिता इओं पितजी नाव हो मों पिता नाव देखलता है तो महद्यू को आरती करेंगे तब बैं खुश होगा महद्यू को खरपती दिखाएंगे तब बीष्ड़ियन वो पर्षण तब होगा जब उसको आप अप्ना समझियेंगा अपना अपने पन का जब भाव आवेगा न तब वो परसन होगा यह आरती अगर बती से क्या है परसन हो ने जाए ठीक है ना से हाँ ठीक है चलो एक अच्छा काम है करते हैं लहीं कोई ज़रूरी धोड़ी है गुरू का जो आदेश है वो तो करना ही चाहिए वैसे अगर आथ संस्कृत समझते हैं तो जान लीजिए शिस शब्द बना है संस्कृत में शस्धातु से शिस शब्द जो बना है वो शस्धातु से बना है संस्कृत में उसी से बना है शासन उसी से बना है प्रशासन उसी से बना है अनुशासन और उसी से बना है शिस्य शिस्य शब्द का आर्थ होता है जो अनुशासित होने योग्य हो शिस्य शब्द का ही आर्थ होता है जो अनुशासित होने योग्य हो यानि गुरु जो कहते हैं वो करने लायक हो वही चेला है तो गुरु का देश तो हमको आपको करना ही पड़ेगा और तभी उनकी दिया मिलेगी नेक्स्त जब हम सिफ को पूझा करते हैं तो गुरु बनाना जरूरी है कृप्या हमें समझाए जब हम सिफ की पूझा करते हैं तो गुरु बनाना जरूरी है हमें कृप्या समझाए वही हाल है महादेव तो बाबा है भाई शिव तो कहा जाता है चन्ना मामा सब के मामा शिव घर-घर के बाबा बाबा तो है वो और बाबा की समपती में पोते पर पोते लखड़ पोते जो जो कहिए सब का अधिकार होता है होता गी नहीं होता है भारत के कानून विश्ट के कानून में तो है बाबा की समपती में सब का अधिकार है यह तो हमको आपको मालूम है तो हवा माशिव की पानी उसका धर्ती उसकी पेड उसके नदियां उसकी समुद्र उसके हम उसके तो संपत्ति का भोग ले रहे संपत्ति भोग रहे लेकिन बाबा की संपत्ति में पोती का अधिकार है लेकिन बाबा के ज्ञान में पोती का अधिकार है जरा बता दिजी पोती बठी हुई यह न मेरी बाबा की संपत्ती में भारत का कानून इसको अधिकार देता है मैं तो मैं स्टेट ही रहा हूँ गर्व में अगर बच्चा है मा के गर्व में अगर बच्चा है तो उसको भी संपत्ती का अधिकार है कानून क्या इनको ग्यान हमसे मिलेगा बाबा से गढ़ा है गढ़ा रहा जाएंगे तो शिव से जब तक आप ग्यान नहीं लेंगे जिसने स्रिष्ठी बनाई है जिसने हम सब को बनाया है जो रख रहा है जो तोड़ रहा है जब तक ज्ञान नहीं लेंगे आपको ज्ञान नहीं मिलेगा समपत्ति तो भोगे रहें हवा उनीक है हम भी उनीक है पानी भी उनीक है सूरज भी उनीक है बादल भी उनीक है सब कुछ तो नहीं का है उसी परमात्मा की स्रिष्ठी है तो हम लोग भोग तो रहें समपत्ति ल के लिए ज्ञान में हिस्सा लेने के लिए हमको आपको शिस्की मानसिक्ता में जाना होगा और उसी सत्ता को उसी शिव को उसी शिव को अपना गुरु बनाना होगा ताकि ज्ञान में भी आपको हिस्सा मिले संपत्ति में तो हिस्सा मिला हुआ है नेक्स्त। गुरूर प्रुम्हा गुरूर विसनु गुरूर देव महेश्वरा, इसमें तो सभी को गुरू बना बोला गया है, तो महादेवी, हमारे गुरू कैसे भे? क्या? गुरूर प्राम्हा, गुरूर देव गुरूर… है है ठीक है हम समझ गए आगे पड़ो नै इस में तो सभी को गुरु बोला गया है ऑ अच्छा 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 भाई सामने पूचा है कि गुरु प्रह्मा-गुरु विष्नु गुरु देव महेश्वरा में सब Archite rough गुरु बनाया गया है तो श्रीव को गुरु मानने के जरूरत साब देवताद गुरु हाई ले भोजपूरी में ओ कहावत बा भक्चोनर हुआ का हो जैसे मैं आया इस हॉल में आया तो इतनी बत्तिया चाल रही थी कि हम चुनरा गए हमने का बन करो मैं तेजी रॉष्णी में नहीं सुझना भक्चोनर अरे भया उस संस्कृत है उसका आर्थ ठीक से लगाओ न उल्टे कर दिया गुरुर ब्रह्मा यानि गुरु ब्रह्मा है संस्कृत में इसको जीरु आया होगा परिछा में गुरुर ब्रह्मा गुरु ब्रह्मा है ब्रह्मा मने स्रिस्टी की को उत्पन करने वाली शक्ति जिसको ब्रह्मानी शक्ति कहते है उसके धारक देवता को ब्रह्मा कहते है यानि गुरु के पास वो पावर है वो शक्ति है जिससे वो श्रिष्टिक की उत्पत्ति इश्वर जो करते हैं वो गुरु के पास भी है गुरुर विश्णू यानि गुरु विश्णू है वेश्णवी शक्ति जिससे पालन पोशन संसार का होता है उसके देवता विश्णू कहे जाते हैं गुरु के पास यह भी पावर है जो विश्ण चीफ कंट्रोलर है, महेश का मनी होता है नियंत्रक, वो भी गुरु को पावर है, यानि अन्य ही रहेगा, तो आज जीव को कैसे उश्य बनाएंगे, इसलिए का जाता है, गुरु ब्रह्मा है, गुरु विष्णु है, गुरु महेश्वार है, गुरु साग्षात फरमात्मा ह पुरा ट्रांस्लेशन है कि उल्टे दहलोस, सिधा उसका अर्थ ही होता है, उल्टा अर्थ मतलगाईए, संस्किर्थ है, और ये तमिल नाटू में तो संस्कित मूल भाषा है, किससे पूछ लीजे? सिफ सिस्तिय बगिया का फूल तो नहीं बन सका, लेकिन आप से प्रार्टना है कि आप अपने चर्णों के धूल तो कम से कम बना लीजे? अच्छा अच्छा, एक भाई ने कहा है, कि शिव शिस्तिता की बगिया का फूल तो मैं नहीं बन सका, आप अपने चर्णों की धूल हमको बना लीजे, हम तो अपने सारा धूरी है, हम हमरे पाऊं की धूल लेके क्या करेंगे? हमरे तो गुरुशिव हैं, उनकी धूली लीजे, तो कुछ काम भी बन जाए, कुछ जगत भी ठीक हो जाए, और कुछ पारलोकिक जगत भी ठीक हो जाए, मेरी धूल लेके क्या करेंगे? जैसे आप हैं, वैसे हम हैं, आप भी शिव के शिट से हैं, हम भी शिव के शिट से हैं, दोर में कोई फर्क तो है नहीं. मेरा बेटा सिव से को गुरु मानने के लिए तयार नहीं, तो क्या करें? अदम ठीक है, एक भाई ने पुछा कि मेरा बेटा महादेव को गुरु मानने के लिए तयार नहीं है, इसे बढ़ियां बाते नहीं हो सकती हैं, छोड़ दीजे. जो कहें ना, समझ दीजे एक दिन उहां कहेगा, जो कहें हां, उचलो वो तो ठीक है, बात में ना कह सकता है, अज जो कुछ नहीं बोले, ना हां ना ना ना, उउच साला बड़ी खतना कहोता है, जो ना कह दिया, वो एक दिन हां कहवे करेगा, जाएगे कहा हूँ, तो बेटवा नहीं मान रहा है, तो मानेगा एक दिन जरूर, अगर बेटवा कुछ कुछ नहीं बोलता है, चुप, तो समझ दीजे साला ही, डेंजरस, कुछ नहीं करेगाई, चलिए. सिफ गुरू है, ये समझते हुए भी मन अपना समझता नहीं है, लेकिन मैं अपना समझने के लिए करने की किसी को जरूरत नहीं है, मन समझने के लिए क्या करें? वही तीन सुत, आपका मन समझे कि शियू मेरे गुरू हैं, तीन सुत्र ही करने होंगे आपको, और मूल्ता महादेव से देया मांगनी होगी, आप लिए नमर्शिवाए करते नहीं होंगे? कोई करता है नमर्शिवाएं? को अगमी नमस्य वाय करता है जरहाँ तुठातो अरे सलासब जूट बोलता है अच्छा एको बात बता जिराशान्त हो जाईए भाई साहब सास जब भीतर आती है हर एक आदमी की सास आती है सास जब भीतर आती है तो नमहा आया अपनी कति में आपको तेज कम नहीं करना है जैसे सास चल रही है उसी कति में सास जब भीतर आती है तो नमहा आया सास जब बाहर गई तो शिवाय गया इसको रोज कौन-कौन दुये बार करता है एके बार करता है, कौन करता है, सब कर बे करता है, अच्छा गिराई, धन्यवाद भाई करते हैं, तो, सांस प्रस्वास पर नमशिवाए, करते हुए महादेव को याद करिये, आप दो मिनट से ज़्यादा नहीं ठिकियेगा, बजाल में मन चला जाएगा, उद्धाद मन चला जाएगा, नमशिवाए को आपको तुक्ले तुक्ले में करना है सांस पर, एक बार किया, पांच बार, एकार बार से ज़्यादा मत करिये, फिर दो घंटा के बाद दो बार कर लियां, फिर तीन घंटा के बाद एक बार कर लियां, ऐसे ऐसे करके, उसको तुक्ले तुक्ले में सांस पर ऐसेसे सांस मद घीचेगा प्रणयाम के तरह जैसे सांस चलती है उसी तरह से नमा आया शिवाय गया, उल्टा भी मत करिएगा नमा ही भीतर जाएगा, शिवाय ही बाहर जाएगा, उल्था मत करिएगा इसको करिए करना चाहिए आपको सोने के पहले ज़रूर करिए जागने पर कुशिस करिए कि हो जाए होता तो नहीं है साली चाहय यादा आती है चाह शुत यादाती नहीं है लेकिन जब भी जहां भी मौका मिले है इसको करिए मैं अपने गुरू महादेव के साथ साथ सहां तरी से विंक्ती करता हूँ कि एक पस सेलम तामिल नाडू की धर्दी पर अपना पैर रखते ताकि मेरे गुरू महादेव का तीन सूत्र तेजी से हो जाए इसके लिए मैं साफ रिश्ट रिया मांगता हूं सेलम आने के लिए मुझ को निमंत्रन दिया जा रहा है हमको समझ में नहीं आता है कि साल्छ हम सत्तर साल के हो गए इस सवस्रों सब हम ही को बोलता है आपने नहीं आता है गजबाले वैसे मौका मिलेगा तो मैं जाऊंगा क्या मौका मिलेगा यार पुरान गाड़ी होर्न बसता नहीं है गाड़ी को चलाना पड़ता है गाड़ी चलती है तब है कहती है होटना तचीप देब कहा करें यार पैसे आएंगे मेरे तरफ से साहप स्री को जनम दिन की बहुत सारी पथाईयां आप बहुत लंबे समय तक हमारे बीच चमकते रहें ज्यान की रौसने की तरह सिव कुरू से यही मेरी कामना है ठीक है समझ गया समझ गया समझ किसी भाई ने मुझको जनम दिन की बढ़ाई दी आप एक बात जान लीजे कि जब मैं पैदा हुआ था वो बहुत घनी अंधेरी रात थी सुबह पैदा हुआ और रात में दिवाली मनाई गई थी दिवाली के दिन मेरी पैदाईश रोष्णी तो जल गई शाम में मेरे पैदा होने के बाद लेकिन मैं अंधेरे में पैता हुआ था, दिन का समय था, आठ बज रात सुबह का लेकिन रात बड़ी काली थी, मेरी जिन्दगी भी काली है, खुशिया नहीं है मेरी जिन्दगी में लेकिन सोचता हूँ कि आपकी जिन्दगी में खुशियां आ जाए तो मेरी जिन्दगी भी खुशाल हो जाए मैं अपने जर्मनी से कभी परसन नहीं हूँ नहोंगा दूसरों की जिन्दगी में अगर खुशियां ला सकें आप दूसरों की जिन्दगी में प्रकाश रोशनी दे सकें आप इससे बड़ा आप का आना कुछ भी नहीं है अगर जीवन को सार्थक करना चाहते हैं हम आप तो दूसरों को रोशन करें दूसरों के रास्ते को प्रकाशित करें दूसरों की जिन्दगी को खुशाल बनाने की कोश करें और शीव से जोड़ेंगे इससे बड़ी खुशी का दिन कुछ नहीं हो सकता है वो लौखिक जगत का हो या पादलौखिक जगत का हो चलिए मैं आप चलता हूँ आप लोगों को प्रणाम में निवेदित करता हूँ लेकिन अब आऊंगा मैं चिन नहीं तभी जब आप बुलाएंगे और बुलाने का कारण होगा कि आपने महादेव का काम बढ़ा लिया लोगों को शीव गुरू से जोड़ लिया और जोड़िये हम आपके साथ हैं वो महादेव भी आपके साथ हैं आपको प्रणाम